Branches of mathematics के अंदर काफ़ी ब्रांचेज हैं और आपने काफ़ी नाम सुने होंगे, समथिंग लाइक नंबर्स। तो नंबर के पीछे थ्योरी अगर लगा देंगे तो नंबर थ्योरी एक ब्रांच है। इसी तरीके से आपने सुना होगा जबरा, अलजबरा, अलजबरा सुना होगा जिसमें लीनियर अलजबरा भी और बाकी अलजबराज भी हैं। फिर आपने एनालिटिकल ब्रांच एक सुनी होगी जिसके अंदर फॉर एग्जांपल आपका कैलकुलस आ जाता है। और इसी तरीके से आपने स्टैटिस्टिक्स सुनी होगी जो mathematics की ब्रांच कही जाती है। फिर इसी तरीके से आपने ये भी सुना होगा कि प्रोबेबिलिटी कोई चीज़ है। फिर इस तरीके से आपने ये भी सुना होगा टोपोलॉजी कोई चीज़ है। फिर आपने ये भी सुना होगा मैथमेटिकल फिजिक्स कोई चीज़ है। mathematics के साथ आप हर एक फील्ड लगाते जाएँ तो वो उसकी ब्रांच भी बनती रहती है। इसका मतलब है कि जहाँ पे नंबर्स हैं दुनिया के किसी भी फील्ड के अंदर, जहाँ पे नंबर है ना वहाँ पे math है। और अगर उस फील्ड के अंदर maths ज़्यादा घुस रही है और उस फील्ड का अपना कॉन्सेप्ट भी ज़्यादा आ रहा है तो उसको वो ब्रांच का नाम दे दिया जाता था। But there are some main branches जिसको अभी हम देखने वाले हैं, and let's dive into it. और हम अब देखते हैं कि मेन ब्रांचेस कौन-कौन सी हैं mathematics की, और फिर हम इसको, अ, डिफरेंट, अ, जो है वो डिफरेंट किस्म की दूसरी ब्रांचेस के अंदर भी जाके एक्सप्लोर करेंगे। But before that let's begin and write down branches of mathematics. Branches का मतलब ये है कि अगर एक math एक पिलर है लाइक दिस, अगर ये एक math है यानी कि एक पिलर है या आप कह लें कि एक दरख्त है, तो अगर हम इसकी ब्रांचेस निकालें तो वो कौन-कौन सी होगी। ठीक है, तो मैं कुछ इसी तरीके से ब्रांचेस बनाऊंगा। सबसे पहले आपकी आती है प्योर mathematics की ब्रांचेस। ठीक है, अगर मैं इसको लिखूं प्योर math, प्योर math की जो ब्रांचेस हैं वो कौन-कौन सी हैं पहले हम उनको देख लेते हैं। इसमें जो सबसे पहले आती है that is number theory, N U M B E R theory, number theory. The second one which is coming here is called algebra. बड़ा गोरों ने कोशिश की है इसको एल मिटा दिया जाए क्योंकि एल के पीछे बड़ी साइंस है, अलजबरा। ठीक है, अलजबरा। देन हमारे पास आता है अरिथमेटिक, अरिथमेटिक, एंड देन हमारे पास है कॉम्बिनेटोरिक्स, कॉम्बिनेटोरिक्स। देन हमारे पास है टोपोलॉजी जिसके अंदर काफ़ी मैथमेटिशियंस ने अच्छी खासी डिग्रीज की होती हैं। फिर आता है मैथमेटिकल एनालिसिस। मैं इसको थोड़ा सा इधर कर देता हूँ, मैथमेटिकल एनालिसिस। तो जनाबे वाला आपके पास जो प्योर mathematics की ब्रांचेज हैं वो है जनाब number theory, algebra, arithmetics, combinatorics. Combinatorics भी इसे बोलते हैं। कॉम्बिनेटोरिक्स मैं क्यों बोलता हूँ? क्योंकि मैं स्पेलिंग को याद रखता हूँ, इस तरीके से मेरी प्रोनाउंसिएशन थोड़ी सी डिफरेंट होगी। टोपोलॉजी है और फिर हमारे पास मैथमेटिकल एनालिसिस है। ठीक है, और अगली जो हमारे पास प्योर mathematics के अलावा दूसरी ब्रांचेज हैं that are for applied mathematics.
Applied mathematics में जो ब्रांचेज हैं हम उनके बारे में डिस्कस करते हैं। यहाँ पे सबसे पहली जो हमारे पास है, आप सभी को पता है और बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाली है ये ख़ास तौर पे Data Science की दुनिया के अंदर, कैलकुलस, ठीक है। फिर हमारे पास आ जाती है स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी, और ये जो दो चीज़ें हैं ना, statistics and probability, machine learning और डीप लर्निंग के अंदर इनका बेबहा यूज़ है और इस पे हम बहुत ज़्यादा टिका के फोकस करने वाले हैं, मतलब हैवी किस्म का focus. Then we will see set theory. ये भी हमारा जब हम डिफरेंट किस्म के फिल्टर्स लगा रहे होते हैं डेटा पे तो सेट थ्योरी को देख रहे होते हैं, and I will explain these in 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 details इंशाल्लाह। And then we will having we will be having one of my favourite one, trigonometry, ठीक है, ट्रिग्नोमेट्री, और फिर हमारे पास ये आ जाती हैं, ठीक है। तो मैंने जो यहाँ पे आपको मेन ब्रांचेस बताई हैं which is calculus applied mathematics में, और ज़ाहिर बात है अप्लाइड का मतलब क्या होता है और प्योर का क्या होता है। अप्लाइड का मतलब ये होता है कि जब ये किसी फील्ड में अप्लाई हो और उस फील्ड में कोई फ़ायदा दे रहा हो। फॉर एग्जाम्पल कोई इंजीनियरिंग के फील्ड में अंदर आप अगर mathematics को ज़्यादा घुसा देंगे सो वी कैन से कि ये अप्लाइड mathematics है, ठीक है, which is actually working in different kind of fields. Calculus उसके अंदर है, स्टैटिस्टिक्स बहुत बड़ी एक ब्रांच है और यूजुअली इसको mathematics के अंदर गिना जाता है। और फिर हमारे पास है probability, set theory and trigonometry. अब एक क्वेश्चन मेरा ये है, स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी क्या ये सच में math की ब्रांच है या इनको सेपरेट भी लोग मानते हैं? Stat and stat is a branch of math, क्या ये बात ठीक है कि नहीं, ये आपने सर्च करके आना है, ठीक है। तो थोड़े थोड़े काम मैं आपको भी देता जा रहा हूँ ताकि आपका इंटरेस्ट बना रहे, क्योंकि हम रोज़ाना की बेस पे लेक्चर करेंगे तो ये इस वजह से आपको ये चीज़ें ज़रूरी आनी चाहिए, ठीक है। अब प्योर mathematics का क्या मतलब है? प्योर mathematics का मतलब है जो सिर्फ और सिर्फ math है, कोई एप्लीकेशन नहीं इसकी खास तौर पे आपको फ्रंट एंड पे नजर आती। फ्रंट एंड मतलब कि जब ऑब्वियसली यार कंप्यूटर डेटा साइंटिस्ट जब बंदा बन जाता है तो यही काम होता है, फ्रंट एंड बैक एंड की बात। नंबर थ्योरी क्या है कि नंबर्स कौन से क्या हैं और उनका नाम क्या है, बेसिकली इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। होल नंबर क्या है, नेचुरल नंबर क्या है, आपके ऑड नंबर क्या है, इवन नंबर क्या है, उनकी थ्योरी हम पढ़ते हैं। अलजबरा के अंदर हम अलजेब्रिक इक्वेशंस देखते हैं जिसको हम बहुत अच्छे तरीके से देखेंगे। इसके अंदर हम अरिथमेटिक ऑपरेशंस देखते हैं, कॉम्बिनेटोरिक्स के अंदर देखते हैं, फिर टोपोलॉजी होती है, मैथमेटिकल एनालिसिस होता है जिसके अंदर हम math को यूज़ करते हैं, डिफरेंट किस्म के एनालिसिस करते हैं और डिफरेंट किस्म की थ्योरी हम पढ़ते हैं। सो, इनके अलावा भी काफ़ी ब्रांचेज हैं, बट I would say कि आपको जो ज़्यादातर यूज़ में आनी है हम उसी को देखते हैं, ठीक है। अब आपके पास यहाँ पे एक और, अ, जो इम्पोर्टेंट आजकल सामने आ रही है mathematics की ब्रांच, जिसके अंदर है ऑपरेशनल रिसर्च।
ऑपरेशनल रिसर्च। और जो हमारे पास एक और आती है, एक आती है डिस्क्रीट mathematics, इसको भी हम देखेंगे। ये बेसिकली ना हर बंदा अपने तरीके से डिफरेंट किस्म की mathematics की थ्योरीज को चेंज करके उनको डिफरेंट फील्ड के अंदर अप्लाई करते हैं and then they give their names, ठीक है। और फिर ज़ाहिर बात है जब आप इन चीज़ों को यूज़ करते हैं then you can have an idea कि ये कैसे काम कर रही है। जहाँ पे रिसर्च का वर्ड यूज़ होता है वहाँ पे डिफरेंट किस्म की एक्सपेरिमेंटेशंस चलती है। जब एक्सपेरिमेंट की बात आती है तो वहाँ पे स्टैट अप्लाई होती है। ये तो सभी को पता होगा जो लोग स्टैटिस्टिकल एनालिसिस कर रहे हैं। और स्टैट के बिना Data Science नहीं सीख सकते। अगर स्टैट math के अंदर से निकली है, इसका मतलब मैं कह सकता हूँ कि आप math के बिना Data Science नहीं सीख सकते। Math इज इक्वल टू, मैं कहूँगा Data Science. मैंने जब स्टार्ट में आपको बताया था, तो अगर आपको math नहीं आती तो समझो ये भी नहीं आनी। और math कितनी आनी चाहिए वो इंशाल्लाह इस पूरी सीरीज़ के अंदर मैं आपको अच्छे से सिखाने वाला हूँ। ठीक हो गया। अब कुछ लोग बात करते हैं कि हमारे पास डिफरेंट किस्म की और भी जो, अ, mathematics की ब्रांचेज हैं वो भी हम देख सकते हैं। तो इसका बेस्ट वे ये होगा, मैं आपको यहाँ पे एक छोटा सा स्क्रीनशॉट दिखाऊं, दिस वन, और यहाँ पे हम देख सकते हैं ये mathematics की ब्रांच है जो अभी हम जिसको हम डिस्कस कर रहे थे, सॉरी uh, ये mathematics की डेफिनेशन है and then branches of mathematics में अलजबरा है। अब इनकी डेफिनेशन छोटी छोटी देखते हैं and I got this from ChatGPT. I am saying क्योंकि आप भी ये काम खुद से कर सकते हैं तो आपको सारी चीज़ें याद रखने की ज़रूरत नहीं है, दौर वो आ गया, आपको समझने की ज़रूरत है। सो, अगर आपको लगता है कि आपको याद रखनी है सारी चीज़ें तो आप गलत कर रहे हैं, सिर्फ समझें। A branch focusing on the study of mathematical symbols and the rules for manipulating these symbols. यार वो कहते थे ना कि math तब तक अच्छी लगती थी जब तक सिर्फ नंबर्स नंबर नंबर चल रहे थे। जैसे ही नंबर्स के साथ साथ इंग्लिश आ गई ना, सिंबल्स आ गए, math समझ आनी बंद हो गई। और वो बेसिकली जो चीज़ होती है दैट इज कॉल्ड अलजेब्रा, यानी कि math के अंदर जब नंबर्स आ जाएं, ठीक है, सॉरी math के नंबर्स के साथ जब आपके पास सिंबल्स आ जाएं, I am talking about symbols. Symbols क्या हैं? ए हो सकता है, बी हो सकता है, इनका स्क्वायर हो सकता है, there are many other things, we are going to see that इंशाल्लाह वेरी सून। ओके, जियोमेट्री भी एक, uh, बेसिकली ब्रांच है which says concern with properties of space, shape, size and the dimension of object. अब आप सोच रहे होंगे कि यार अलजेब्रा कहाँ पे यूज़ होता है और हमारे पास जियोमेट्री कहाँ पे यूज़ होती है। आप मुझे एक बात बताएं, ये जो जहाज़ में प्लेन उड़ता है मैं बस एम ही सा बनाने लगा हूँ, मेरी कोई ड्राइंग बहुत अच्छी नहीं है, काबिल कबूल कीजिएगा जैसा भी है। ये जो प्लेन है ये कैसे पता चल गया कि इसके फिन जो हैं, यानी कि जो पर हैं प्लेन के, इतने बड़े होने चाहिए, परों की स्ट्रक्चर कैसी होनी चाहिए और बाकी चीज़ें कैसी होनी चाहिए, ये सारे का सारा बेसिकली आता है आपकी जियोमेट्री के अंदर। ये भी mathematics की ब्रांच है। उसके एंगल्स क्या हैं, विड्थ क्या है और उसकी हाइट कितनी है, लेंथ कितनी है, there are many other things जो आप पढ़ सकते हैं mathematics के अंदर। Data science के अंदर ज्योमेट्री का रोल बहुत कम होता है। देन आता है हमारे पास कैलकुलस। कैलकुलस क्या करता है? एक्सप्लोर करता है change and motion dealing with derivatives and integrals of functions. यानी कि जब भी आप कोई चेंज को स्टडी करते हैं इनसाइड डिफरेंट थिंग्स, आप उसको कैलकुलस के थ्रू देख सकते हैं। अब मैं Data Science की ज़ुबान के अंदर अगर बात करूं, आप अगर कोई Data Science को देख रहे हैं तो आप क्या करते हैं, आप basically over the time change अपनी देख रहे होते हैं, ठीक है। तो उसके अंदर आप डिफरेंट किस्म के कैलकुलस की टेक-, अ, जो टर्म्स हैं या टेक्निक्स हैं या मेथडोलॉजीज़ हैं या मेथड्स हैं, उनको यूटिलाइज करते हैं, जिसमें मोस्ट ऑफ द टाइम्स आप डेरिवेटिव्स को यूज़ कर रहे होते हैं। ख़ास तौर पे जब आप प्रेडिक्शन कर रहे हैं लीनियर रिग्रेशन की, तो ग्रेडियंट डिसेंट एक मेथड होता है जिसके अंदर डेरिवेटिव्स यूज़ होते हैं। So you can have an idea, अगर आपको कैलकुलस की बेसिक्स भी पता है ना, कोई हैवी किस्म की जाने की ज़रूरत नहीं है, then you can go with this thing. Algebra और कैलकुलस, ये दो चीज़ें आप Data Science में पढ़ते हैं, ज्योमेट्री नहीं पढ़ते। स्टैटिस्टिक्स, इसको मैं तीन टिक लगाऊंगा। ये क्या करती है, फोकस करते हैं collection, analysis, interpretation and presentation of data. तो लफ्ज़ है Data Science या एआई या artificialintelligence. So algebra, calculus and statistics artificialintelligence के लिए ज़रूरी है। ज्योमेट्री भी आजकल artificialintelligence के लिए ज़रूरी है। आपने देखा होगा, आप यहाँ पे प्रॉम्प्ट लिखते हैं, आपकी तस्वीर बन के आ जाती है, वो बेसिकली ज्योमेट्री की बेस पे आ रही है। सो स्टैटिस्टिक्स आपको समझ आ गई, कलेक्ट करते हैं हम डेटा, एनालाइज करते हैं, इंटरप्रेट करते हैं और बताते हैं, ठीक है। प्रोबेबिलिटी क्या होती है? गैर यकीनियत, ठीक है, द साइंस ऑफ अनसर्टेनिटी, ठीक है। अगर हम बताते हैं फॉर एग्जांपल कि कल को बारिश होगी, तो इसका यकीन कितना है मुझे इस बात का और इसका ना या गैर यकीनी मुझे कितनी है। तो हम क्या करते हैं, मैं बताता हूँ कि नब्बे फीसद चांसेस हैं बारिश होने के, इसका मतलब है दस फीसद नहीं है, ठीक है। तो गैर यकीनी की साइंस को हम प्रोबेबिलिटी कहते हैं, and this is one of the major thing we are going to learn in statistics as well. Probability basically इसी के अंदर ही हम इसको पढ़ेंगे। फिर नंबर थ्योरी है। आपने अभी तक जितने भी डेटा की टाइप्स पढ़ी हैं जिसके अंदर आपके पास नंबर्स हैं, ऑड नंबर्स हैं, इवन नंबर्स हैं, कल और परसों के लेक्चर्स जो हमने नमपाई के देखे थे, अगर आप इस कोर्स के अंदर इनरोल हैं तो आपको पता लग गया होगा कि नंबर थ्योरी में कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं। मैंने आपको ऑड नंबर्स का बताया, इवन नंबर्स का उसके अंदर बताया, फिर प्राइम नंबर्स हमने देखे थे, और मैनी अरेज जो हमने डिज़ाइन की थी वो सारी की सारी नंबर थ्योरी की बेस पे चलती हैं। Python के अंदर अगर आप एरेज बना रहे हैं उसके पीछे नंबर थ्योरी है। वो नंबर थ्योरी क्या है? That comes under this branch.
इन्वेस्टिगेट्स, ये ब्रांच के अंदर हम इन्वेस्टिगेट करते हैं properties and relationship of numbers, specially integers. अब इंटीजर क्या होता है? एग्जैक्टली, समझ गए होगे, जिसके आगे ये डेसिमल पॉइंट्स ना हो, इनको हम इंटीजर्स बोलते हैं, ठीक है। So we will see all these things as well in number theory as well, specially numbers की बात कर रहे हैं, लेकिन हम इसके अंदर डेसिमल पॉइंट्स भी देखते हैं। कॉम्बिनेटरिक्स या कॉम्बिनेटोरिक्स, इसको भी हम देख सकते हैं, और concerned with the arrangement, combination and selection of objects. जब आप किसी चीज को अरेंज करते हैं डिफरेंट पोजीशंस पे, उसके अंदर आपको कॉम्बिनेटरिक्स या ये वाली जो ब्रांच है math की वो आती है। आपने लिखा एक प्रॉम्प्ट चैट जीपीटी के ऊपर, चैट जीपीटी पे आपने प्रॉम्प्ट लिखा कि मुझे एक तस्वीर चाहिए, पीछे एक सूरज हो, सामने एक बंदा खड़ा हो, ठीक है, और यहाँ पे इस तरीके से आपके डिफरेंट किस्म की फॉर एग्जांपल पर्दे उड़ रहे हों। I am just giving an example. तो आपने चैट जीपीटी को प्रॉम्प्ट बताया, उसने क्या किया, डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स को अरेंज करके आपको तस्वीर बना दी। तो बेसिकली अगर आपको mathematics के अंदर ये वाले फॉर्मूलेज या फॉर्मूले, लेज नहीं फॉर्मूले, हाँ वो आते हैं, then you can work on this. Topology studies the properties and, uh, of the space that are preserved under continuous transformation, ठीक है। आप टोपोलॉजी क्या होती है बेसिकली, जब आप डिफरेंट ट्रांसफॉर्म कर रहे होते हैं चीज़ों को तब इसको स्टडी करते हैं। ये हैवी किस्म की ब्रांच है, ये बेसिकली हम, uh, Data Science के अंदर बहुत कम इसका यूज़ होता है। अलजबरा के अंदर एक लीनियर अलजबरा है which we are going to see. ये vectors, vector spaces and linear transformations के साथ काम करती है। और ऑब्वियसली आपको पता होगा वेक्टर्स एंड वेक्टर स्पेसेस की जब आप बात करते हैं तो उसके अंदर हम वेक्टर्स एंड मैट्रिसेस जो है उनको ज़रूर देखते हैं, जो नमपाई के अंदर हमने कल भी देखा था। एंड then mathematical logics, इसके अंदर लॉजिक देखते हैं, फिजिक्स के साथ अटैच हो जाए तो मैथमेटिकल फिजिक्स, ऑपरेशन रिसर्च हो तो बेसिकली स्टैटिस्टिकल एनालिसिस को जब हम स्टडी कर रहे होते हैं डिसीजन मेकिंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए, तब हम ऑपरेशन रिसर्च के फील्ड के अंदर मूव करते हैं। यूजली Data Science के अंदर हम इसके अंदर भी जाते हैं। डिस्क्रीट mathematics क्या होता है, जो discrete rather than continuous values को डील करती है, ठीक है, यानी कि काउंटिंग को, ठीक है, इसके अंदर फ्लोट मेजरमेंट्स नहीं आती। और मैथमेटिकल एनालिसिस क्या है, ये वो वाली चीज़ है जो आप एब्स्ट्रैक्ट एंटिटीज़ को यूजिंग मैथमेटिकल रीजनिंग आप एनालाइज करते हैं। से फॉर एग्जांपल, एक सिंपल सी मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ कि आपके पास ए की वैल्यू 2 है, बी की वैल्यू 3 है, तो सी की क्या होगी। I am just giving an example. तो अगर आप एब्स्ट्रैक्ट की बेस पे सी की वैल्यू निकालना चाहते हैं एंड you know कि ए क्या है, बी क्या है और सी क्या है, देन, um, ए क्या है और बी क्या है उसकी बेस पे, तो आप बेसिकली डिफरेंट किस्म की थ्योरीज को यूज़ करते हुए एब्स्ट्रैक्ट एंटिटीज़ को मैथमेटिकल रीजनिंग के आगे यूज़ करते हैं। But this is not our aim. जो हमारा मेन एम है वो मैं आपको बता देता हूँ और उसके ऊपर हम बात करते हैं। Let me सी कि मैंने जो हमारा एम, मेन एम है वो यहाँ पे साइड पे छुपा के रखा हुआ था। यस, here.
अब मैं आपको बताता हूँ जो mathematics और Data Science के अंदर हमने जो math सीखनी है वो कौन-कौन सी है। मैंने आपको पहले बताया लीनियर अलजेब्रा, ठीक है, कैलकुलस, स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी। ये चार ऐसी टाइप्स हैं जो बहुत हैवी किस्म की हम यूज़ करते हैं इनसाइड Data Science। रीज़न मैं आपको भी बता देता हूँ। बाकी जारी बात है हमारे पास और भी काफ़ी, अ, जो एग्जाम्पल्स हैं उनकी डेफिनेशंस हैं वो आप देख सकते हैं, बट ये चार हमने मेजर जो चीज़ें हैं इनको पढ़ना है, linear algebra, calculus, statistics and probability. इसके साथ मैं एक और चीज़ की एडिशन करूंगा क्योंकि काफ़ी लोगों को इस चीज़ का नहीं पता, जिसको हम नंबर थ्योरी बोलते हैं। तो नंबर थ्योरी को इंशाल्लाह हम इसके अंदर ऐड करेंगे। नंबर थ्योरी, थ्योरी भी बोलते हैं इसको अक्सर लोग, तो नंबर थ्योरी, ठीक है जी। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि mathematics की ब्रांचेस कौन सी होती हैं। अब आपका एक छोटा सा काम ये है, आपने एक नोटबुक पे mathematics की ब्रांचेस और उनकी डेफिनेशंस को राइट डाउन करना है। यार जब तक आप लिखेंगे नहीं ना आपको समझ नहीं आनी, कम से कम बोलना तो आना चाहिए ना कि mathematics की फ़लाँ ब्रांच क्या करती है, फ़लाँ ब्रांच क्या करती है, फ़लाँ ब्रांच से क्या होता है, नंबर थ्योरी क्या होती है, सो ऑन और बाकी चीज़ें। अगर आप बोलना सीख जाएंगे तो आपको आ भी जाएगा। वही चीज़ अगर ज़ीरो से टेन तक काउंटिंग आपने सीख ली है तो बिलीव मी इसको लिखें, ये भी याद हो जाएगा, ठीक है। अब मूव करते हैं हम अपने अगले लेक्चर की तरफ।